Good morning students, Vivekananda senior secondary school Tonk से मैं सामाजिक का अध्यापक, सामाजिक विज्ञान में हमारे अतीत भाग फर्स्ट कक्षा सात के लिए इतिहास की पुस्तक के अंतर्गत हमारा जो पाठ चल रहा है शासक और इमारतें, उसके अंतर्गत आगे पढ़ेंगे बाग, मकबरे तथा किले। मुगलों के अधीन वास्तुकला और अधिक जटिल हो गई। बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर और विशेष रूप से शाहजहां साहित्य, कला और वास्तुकला में व्यक्तिगत रुचि लेते थे। अपनी आत्मकथा में बाबर ने औपचारिक बागों की योजनाएँ और उनके बनाने में अपनी रुचि का वर्णन किया। अक्सर ये बाग दीवार से घिरे होते थे तथा कृत्रिम नहरों द्वारा चार भागों में विभाजित आयताकार अहातों में स्थित होते थे। औपचारिक बागों की योजनाओं और उनके बनाने तथा खाका तैयार करने में बाबर ने अपनी रुचि का वर्णन किया। चार समान हिस्सों में बटे होने के कारण ये चार बाग कहलाते थे। चार बाग बनाने की परंपरा अकबर के समय से शुरू हुई। कुछ सर्वाधिक सुंदर चार बागों में कश्मीर, आगरा और दिल्ली में जहांगीर और शाहजहां ने बनवाए थे। अकबर के शासनकाल में कई तरह के महत्वपूर्ण वास्तुकलात्मक नवाचार हुए। उनकी प्रेरणा अकबर के वास्तुशिल्पों ने उनके मध्य एशियाई पूर्वज तैमूर के मकबरों से ली। हुमायूं के मकबरे में सबसे पहली बार दिखने वाला केंद्रीय गुंबद जो बहुत ऊँचा था, ऊँचा मेहराबदार प्रवेश द्वार पुस्तक मुगल वास्तुकाल के महत्वपूर्ण रूप महत्वपूर्ण रूप बन गया। यह मकबरा एक विशाल और औपचारिक चारबाग के मध्य में स्थित था। इसका निर्माण आठ स्वर्गों अथवा हस्त बिहिश्ती की परंपरा में हुआ था, जिसमें एक केंद्रीय कक्ष आठ कमरों से घिरे होता था। इस इमारत का निर्माण लाल बलुआ पत्थर से हुआ था तथा इसके किनारे सफ़ेद संगमरमर से बने हुए थे। शाहजहां के शासनकाल के दौरान मुगल वास्तुकाल कला के विभिन्न तत्व एक विशाल सद्भावनापूर्ण संश्लेषण में मिला दिए गए। शाहजहां के शासन में अनवरत निर्माण कार्य चलते रहे। विशेष रूप से आगरा और दिल्ली में सार्वजनिक और व्यक्तिगत सभा हेतु समारोह कक्षों, दीवान खास और दीवान आम की योजना बहुत सावधानी पूर्वक बनाई जाती थी। एक विशाल आँगन में स्थित ये दरबार चिहिल सुतन अथवा चालीस खंभों के सब्रावन भी कहलाते थे। शाहजहांपुरा के सभा भवन विशेष रूप से मस्जिद से मिलने जुलते बनाए गए।
उनका सिंहासन जिस मंच पर रखा जाता था उसे प्राय किबला, नमाज़ के दौरान मुसलमानों के सामने की दिशा कहा जाता था, क्योंकि जिस समय दरबार चलता था उस समय प्रत्येक व्यक्ति उस ओर मुँह करके बैठता था। इन वास्तुकलात्मक अभिलक्षणों का इस ओर इशारा था कि राजा पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि था। शाहजहां ने दिल्ली के लाल किले में के अपने नवनिर्मित दरबार में राजकीय न्याय और शाही दरबार के अंत संबंध का बहुत बल दिया। बादशाह के सिंहासन के पीछे पित्रादुरा के जड़ाऊ काम की एक श्रृंखला बनाई गई, जिसमें पौराणिक यूनानी देवता ऑर्फियस की वीणा बजाते हुए चित्रित किया गया। ऐसा माना जाता है कि ऑर्फियस का संगीत आक्रामक संग आक्रामक जानवरों को भी शांत कर सकता है और वे शांतिपूर्वक एक दूसरे के साथ रहने लगते हैं। शाहजहां के सार्वजनिक सभा भवन का निर्माण यह सूचित करता था कि न्याय करते समय राजा ऊँचे और निम्न सभी प्रकार के लोगों के साथ समान व्यवहार करेगा। सभी सद्भावना के साथ रह सकेंगे। शासन के आरंभिक वर्षों में शाहजहां की राजधानी आगरा थी। इस शहर <clears throat> में विशिष्ट वर्गों ने अपने घरों का निर्माण यमुना नदी के तटों पर करवाया था। इनका निर्माण चार बाग की रचना के ही समान औपचारिक बागों के बीच में हुआ था। चार बाग की योजनाओं के अंतर्गत ही अन्य तरह के बाग भी थे, जिन्हें इतिहासकार नदी तट बाग कहते हैं। इस तरह के बाग में निवास स्थान चार बाग के बीच में स्थित न होकर के नदी तटों के पास बाग के बिल्कुल किनारे पर होता था। शाहजहां ने अपने शासन की भव्यतम वास्तुकलात्मक उपलब्धि ताजमहल के नक्शे में नदी तट बाग की योजना अपनाई। यहाँ सफ़ेद संगमरमर का मकबरा नदी तट के एक चबूतरे पर तथा बाग उसके दक्षिण में बनाया गया। नदी पर सभी अभिजातों की पहुँच पर नियंत्रण हेतु शाहजहां ने इस वास्तुकलात्मक रूप को विकसित किया। दिल्ली के शाहजहानाबाद में उसने जो नया शहर निर्मित करवाया, उसमें शाही महल नदी पर स्थित था। केवल विशिष्ट कृपा प्राप्त अभिजातों जैसे उसके बड़े बेटे दारा शिकोह को ही नदी तक पहुँच मिली थी। अन्य सभी को अपने घरों का निर्माण यमुना से दूर शहर में करवाया करना पड़ता था। क्षेत्र व साम्राज्य। आठवीं अठारहवीं शताब्दी के बीच जब निर्माण संबंधी गतिविधियों में बढ़ोतरी हुई तो विभिन्न क्षेत्रों के बीच विचारों का भी पर्याप्त आदान प्रदान हुआ। एक क्षेत्र की परंपरा दूसरे क्षेत्र द्वारा अपनाई गई। उदाहरण के लिए विजयनगर से राजाओं की गजशालाओं पर बीजापुर और गोलकुंडा जैसी आसपास की सल्तनतों की वास्तुकलात्मक शैली का बहुत प्रभाव पड़ा था। मथुरा के निकट स्थित वृंदावन में बने मंदिरों की वास्तुकलात्मक शैली फतेहपुर सीकरी के मुगल महलों से बहुत मिलती जुलती थी। विशाल साम्राज्यों के निर्माण के विभिन्न क्षेत्रों को उनके शासन के अधीन ला दिया। इससे कलात्मक रूपों व वास्तुकलात्मक शैलियों के परिसंचरण में मदद मिली। मुगल शासक अपने भवन के निर्माण में क्षेत्रीय वास्तुकलात्मक शैली अपनाने में विशेष रूप से दक्ष थे। उदाहरण के लिए बंगाल में स्थानीय शासकों ने छप्पर की झोपड़ी के समान दिखने वाली छत का निर्माण करवाया। मुगलों को यह बांग्ला गुंबद इतना पसंद आया कि उन्होंने अपनी वास्तुकला में इसका प्रयोग किया। अन्य क्षेत्रों का प्रभाव भी स्पष्ट था। अकबर की राजधानी फतेहपुर सीकरी की एक इमारत, कई इमारतों पर गुजरात में मालवा की वास्तुकला शैलियों का प्रभाव दिखा। अठारह शताब्दी से मुगल शासकों की सत्ता में के धूमिल हो जाने के बाद ही उनके आश्रय में विकसित वास्तुकलात्मक शैली निरंतर प्रयोग में रही तथा अन्य शासकों ने जब भी स्वयं के राज्य स्थापित करने के प्रयास किए, यह शैली अपनाई गई। बारहवीं शताब्दी से फ्रांस में आरंभिक भवनों की तुलना में अधिक ऊँचे व हल्के चर्चों के निर्माण का प्रयास शुरू हुए। वास्तुकला की शैली गोथिक नाम से जानी जाती थी। इस शैली की विशेषताएँ नुकीले ऊँचे मेहराब, रंगीन कांच का प्रयोग, जिसमें प्राय बाइबिल से लिए गए दृश्यों का चित्रण है, तथा उठते हुए पुस्ते, दूर से ही दिखने वाली ऊँची मीनारें और घंटी वाले बुर्ज बाद में चर्च से जुड़े। इस वास्तुकलात्मक शैली के सर्वोत्कृष्ट ज्ञात उदाहरणों में से एक पेरिस का नाइट्रेड नाई नॉट्रेडम चर्च है। बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी के दशकों में इसका निर्माण हुआ था। इस प्रकार से बच्चों, आज हमारा ये चैप्टर समाप्त हुआ। इसमें कुछ चीज़ें और हैं जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। देखिए, ये एक चर्च का चित्र है। ये ऊपर जो है फतेहपुर सीकरी के जोधाबाई महल के छत के विस्तार को संभालने वाले अलंकृत स्तंभ टेक है, जिसमें गुजरात की वास्तुकला परंपराओं से प्रभावित है या उनके साथ बनी हुई है। इसी प्रकार से ये आप देखेंगे कि इस नक्शे से आगरा नदी तट बाग शहर का पुनर्कल्पित दृश्य है। ध्यान दें कि कैसे यमुना के दोनों तटों पर अभिजीतों के बाग महल स्थित हैं। ताजमहल बाईं ओर दिल्ली के शाहजहा शाहजहानाबाद की योजना की तुलना आगरा की योजना से करो। इसी प्रकार से ये देखेंगे ये यमुना नदी है जिस दिखाई गई है। 1850 का शाहजहानाबाद का एक नक्शा है। <clears throat> बादशाह का निवास कहाँ है? शहर काफ़ी घना बसा हुआ लगता है। <clears throat> लेकिन आपको कई बड़े बाग भी दिखाई देते हैं। क्या आप मुख्य मार्ग पर जामी मस्जिद ढूंढ सकते हैं? इसमें देखना है आपको, मुख्य मार्ग और जामी मस्जिद ढूंढनी है। इसमें देखिए नक्शे में। और से। इसी प्रकार से ये एक चित्र है। <clears throat> वृंदावन में गोविंद देव जी के मंदिर की अंदरूनी भाग है, जो 1590 में इस मंदिर का निर्माण लाल बलुआ पत्थरों से हुआ था। <clears throat> दो प्रतिच्छेदित मेहराबों पर ध्यान दें, जिसमें इसकी ऊँची भीतरी छत का निर्माण किया गया है। वास्तुकला की शैली उत्तर पूर्वी ईरान खुरासान से आई और फतेहपुर सीकरी में इसका प्रयोग किया गया। ये देखिए, जो दिख रहा है ये इसके आधार पर देखिए। इस प्रकार से बच्चों, ये हमारा आज पाठ शासक और इमारतें समाप्त हुआ। इसके अंतर्गत आपके पास जो है प्रश्न दिए गए हैं, इन प्रश्नों को आपको करना है। प्रश्न नंबर एक से लेकर के प्रश्न नंबर दस तक आपको करना है। ये आपको आपके होमवर्क के कॉपी में करनी है और कॉपियों को शीघ्र शीघ्र जाँच के लिए विद्यालय लेकर के आएँ। विद्यालय आने का समय आपका ग्यारह बजे से लेकर के और तीन बजे के मध्य में लाएँ आप। इसके अतिरिक्त यदि आपको किसी भी विषय में कोई भी समस्या हो तो आप अपने समस्या को लेकर के इसी समय पर विद्यालय में उपस्थित हो सकते हैं। लगे इसी के साथ आपको मैंने बताया था कि आपको प्रोजेक्ट शीट खरीदनी है एडवाइज़र की, जो अशोक पुस्तक मंदिर बड़े तख्ते के बाहर से मिलेगी। आपको शीघ्र शीघ्र इसे खरीदना है और इसे भर करके विद्यालय में जमा करवाना है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने खरीद ली होगी। नहीं खरीदी है तो कल इतवार है, जा कर के खरीद लें। अब संडे को मार्केट चालू रहता है, खुला रहता है, इसलिए आप उसके अकॉर्डिंग आप ले लें।
आज हमारा चैप्टर समाप्त हो गया है। कल हम नया चैप्टर पढ़ेंगे, नगर व्यापारी और शिल्पीजन, चैप्टर नंबर छः। तब तक के लिए बच्चों, बाय, गुड बाय बच्चों।